चलिए स्टूडेंट्स, अब अपने इस सेट का पैसेज फिनिश करते हैं और इसी के साथ ये सेट भी फिनिश करते हैं, ठीक है। और SSC CPO का ये सेट है, जो बच्चे यूट्यूब पर पैसेज देख रहे हैं उनको मैं एक बार कंप्लीट पैसेज डिस्प्ले कर देता हूँ। ये रहा आपका पैसेज, एक बार इसका स्क्रीनशॉट लो आराम से और इसे अटेम्प्ट करो, ठीक है। बेहद इजी पैसेज है और बताना मुझे किसके फाइव आउट ऑफ फाइव आते हैं। पाँच नंबर का ये पैसेज है, सीपीओ में पाँच नंबर का ही मैक्सिमम पूछा जाता है, ठीक है। चलो तो अब हम स्टार्ट करते हैं हिंदी सेंसेस का। जल्दी हो जाएगा आज का पैसेज, छोटा सा पैसेज है तो ध्यान से देखना। Wild monkeys are a problem for farmers. जंगली बंदर जो होते हैं वो क्या है, किसानों के लिए एक समस्या है। इन मैनी एरियाज, कई एरियाज में, इन जापान, जापान के कई एरियाज में, ठीक है। Often come out of the woods, ये क्या करते हैं, यहाँ पर बंदर से रिलेटेड वर्ड आएगा। अब देखो नाउन तो हम बार बार लगाते नहीं है, नाउन से बचने के लिए हमारे पास क्या वर्ड होता है, प्रोनाउन। तो बंदर चूंकि एक से ज़्यादा है, एक से ज़्यादा के लिए हमारे पास प्लूरल में कौन सा प्रोनाउन सेट बैठेगा वो देखना है। ये अक्सर बाहर आते हैं जंगलों से टू द टेस्टी वेजिटेबल्स, स्वादिष्ट वेजिटेबल्स और फल को आ, खेत में से खाने के लिए बाहर आते हैं। अब देखो यहाँ पर खाने का सेंस आ रहा है, ये जंगलों से बाहर आते हैं तो यहाँ पर तो ये का सेंस आ रहा है, अब प्लूरल में चाहिए, इट होता है सिंगुलर, ठीक। दे का मतलब ये होता ही है आराम से, है ना, तो ये आ जाएगा। और देम आता है ऑब्जेक्ट के रूप में, ये भी नहीं आएगा। और दोज का मतलब वे होता है। अच्छा, हिंदी मीनिंग के अकॉर्डिंग तो दोज भी आपका सही बैठ सकता है, क्योंकि वे का सेंस भी हो सकता है कि वे अक्सर बाहर आते हैं ना। हम यहाँ पर ये का सेंस ले रहे हैं और दोज से क्या आता है, वे का या वो का सेंस आता है, ठीक। दोज को हम अक्सर वहाँ पर लगाते हैं जहाँ दोज के तुरंत बाद कोई नाउन हो, और यहाँ पर नाउन कोई दिया नहीं गया है, ठीक है। मैक्सिमम दोज का यूज़ वहीं पर होता है, इसीलिए हमारा आंसर बी होगा। डन। वे अक्सर जंगलों से बाहर आते हैं, क्या करने के लिए, टेस्टी वेजिटेबल और फ्रूट खेत में से खाने के लिए। तो क्या करेंगे, गेट का मतलब प्राप्त करना नहीं, कट का मतलब काट देना, ईट का मतलब खाना और वेस्ट का मतलब बेकार करना। तो वे खाने के लिए आते हैं, that's why you have to put option C here. आगे बढ़ते हैं, ईयर, यहाँ पर ईयर का के पहले एक सेंस आ रहा है, पूरे साल या फिर कुछ भी कह लो। They cause heavy damage to crops, वे बहुत ज़्यादा डैमेज करते हैं, बहुत ज़्यादा नुकसान करते हैं किसको, फसलों को। एक बात यहाँ पर ध्यान रखना कि डैमेज के बाद अगर प्रीपोजिशन की ज़रूरत पड़ती है तो वो टू आती है मैक्सिमम, याद रखने वाली बात है ये, ठीक है। ये पूछा जा चुका है पेपर में ब्लैंक्स में। तो वे क्या करते हैं, बहुत ज़्यादा डैमेज करते हैं फसलों को। <clears throat> तो यहाँ पर पूरे साल का सेंस आ रहा है। अब पूरे साल के लिए देखो, वैसे तो मेरे पास पूरे साल के लिए होल वर्ड सबसे अच्छा है, क्योंकि सिंगुलर के साथ ईयर जो है यहाँ पर सिंगुलर है तो होल बैठना चाहिए। ये बात मैंने तुम्हें सिखाई हुई है एडजेक्टिव के चैप्टर में, ऑल और होल का यूज़ बताया था। ऑल के साथ में प्लूरल नाउन आता है, इसलिए ये तो नहीं आएगा क्योंकि यहाँ पर सिंगुलर नाउन है, ठीक, पूरे साल। और दिस ईयर तो कहेंगे नहीं हम, इस साल, इस साल वो क्या करते हैं, इस साल उन्होंने किया या उस इस साल वो करते हैं, ऐसा नहीं, उनका तो रेगुलर का है, तो ऐसा नहीं कहेंगे। एवरी ईयर हम लगा सकते हैं, यहाँ पर होल लग सकता था, एवरी लग सकता था, तो यहाँ पर एवरी चुनेंगे हम। देखो पूरे साल का भी सेंस आ रहा है और हर साल का भी सेंस आ रहा है, दोनों हो सकते थे, लेकिन होल की जगह पर एवरी ही क्यों चुने? क्योंकि जब नाउन के साथ में आपको होल लगाना होता है तो अकेला होल नहीं आता, द होल आता है। अब यहाँ पर द नहीं दिया गया है, ध्यान से देखो स्टार्टिंग में द नहीं है, दैट्स वाई आप होल नहीं चुन सकते, ठीक है। आंसर आएगा डी। आगे बढ़ते हैं, they cause heavy damage to crops. अब यहाँ पर आगे क्या है 49 में, the farmers are fighting back. तो यहाँ पर क्या करेंगे हम, आ, देखो यहाँ पर कहा गया है क्योंकि किसान फाइट, वापस फाइट कर रहे हैं, ये ऐसा नहीं होगा। आ, फिर भी यहाँ पर सेंटेंस में सेंस आ सकता है 49 में, हाउएवर का मतलब फिर भी किसान जो है फाइट बैक कर रहे हैं, ये आंसर हो सकता है। मोर ओवर का मतलब क्या होगा, इसके अतिरिक्त, इसके अलावा, है ना, ये नहीं होगा। बट दो जो वर्ड है, हालांकि किसान फाइट कर रहे हैं ये हो सकता था, लेकिन दो के साथ फिर दूसरा सेंटेंस भी जुड़ना चाहिए, जबकि इसने यहाँ पर बैक पे फुल स्टॉप लगा करके सेंटेंस को खत्म कर दिया, इसलिए दो भी नहीं आएगा। तो आंसर आपका हाउएवर होगा। डन। आगे बढ़ते हैं। हाउएवर, तो फिर भी किसान क्या कर रहे हैं, फाइट बैक कर रहे हैं। इन 2005, 2005 में a small village in Nagano, Nagano के एक छोटे गांव में a programme to protect crops, एक प्रोग्राम को कुछ किया गया, एक प्रोग्राम को क्या किया गया ये देखते हैं। यहाँ पर एक प्रोग्राम को आ, किया गया प्रोटेक्ट करने के लिए, सुरक्षित करने के लिए, किसको, क्रॉप्स को, फसलों को, with the help of dogs, dogs की हेल्प से। They are known as monkey dogs, और इनको जाना जाता है किस नाम से, मंकी डॉग्स के नाम से। दे आर ट्रेंड, उनको ट्रेन किया जाता है टू स्केयर मंकीज अवे, कि वो बंदरों को डराकर दूर भगा दें। अवे का मतलब दूर करना, ठीक है, बंदरों को डरा करके दूर भगा दें। तो यहाँ पर क्या आ रहा है, एक प्रोग्राम इस गांव में, एक छोटे से गांव में शुरू किया गया, इस तरह का सेंस आ रहा है। अब शुरू करने के लिए हमारे पास क्या वर्ड होना चाहिए, कंटिन्यू का मतलब जारी रखा गया, ऐसा नहीं होगा। uh, शुरू किया गया स्टार्टेड से हो सकता है, शुरू किया गया एम्बार्क से भी हो सकता है, एम्बार्क का मतलब भी शुरू करना होता है। इंस्टिगेट का मतलब भड़काया गया प्रोग्राम को, ऐसा भी नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर एम्बार्क भी हो सकता था, बट आंसर आपका स्टार्टेड है। क्यों है? क्योंकि एम्बार्क का मतलब शुरू करना तो होता है, लेकिन इसके बाद ऑन या अपोन में से प्रीपोजिशन फिक्स होती है। अगर ऑन या अपोन में से कोई सी एक प्रीपोजिशन यहाँ पर ए प्रोग्राम से पहले दे देता तो आपका आंसर सी आ जाता, ठीक है। तो ये बात ध्यान रखने वाली है। यहाँ पर हमें दो फिक्स प्रीपोजिशन भी मिली है, एक तो डैमेज के बाद टू रखना चाहिए और एक एम्बार्क के बाद ऑन या अपॉन रखना चाहिए। डन। तो इसी के साथ में पैसेज आपका कंप्लीट होता है आज का। इस बात से फ़र्क बिल्कुल नहीं पड़ता, रत्ती भर भी फ़र्क नहीं पड़ता कि आप किस एग्ज़ाम का cloze test कर रहे हैं या किस एग्ज़ाम का comprehension test कर रहे हैं या किस एग्ज़ाम के पी क्यू आर एस कर रहे हैं। रत्ती भर भी इस बात से फ़र्क नहीं पड़ता है। बस डेली कंटिन्यू रहो, चाहे कहीं से भी पैसेज पढ़ो, ठीक है। ये हर लेवल पे तुम्हें इंप्रूव करेगा, क्योंकि देखो जब तुम्हारा सेंस इंप्रूव होगा तो सेंस इंप्रूवमेंट के बाद एरर्स में भी फ़र्क पड़ेगा, Sentence improvement, active passive, direct indirect, हर जगह फ़र्क पड़ेगा और पी क्यू आर एस भी बहुत ईजी लगने लगेंगे। बट डेली हमें सेंस को समझना होगा। Hindi to English, English to Hindi, एक या दो पैसेज की ट्रांसलेशन डेली जारी रखो। और ये बात, ये काम तब तक करना है जब तक आपका सिलेक्शन नहीं हो जाता, ठीक है। चलो तो आज के लिए इतना ही। इस पैसेज के साथ में आपका ये सेट भी फिनिश होता है और नेक्स्ट पैसेज के साथ नेक्स्ट लेक्चर में मिलते हैं।